Friends, welcome to my YouTube channel englishwithmaya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं English literature में Walt Whitman को। तो ये जो क्लास है आपके emrs TGT PGT या फिर DSSSB या फिर यूपी TGT PGT सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी दिन क्लास हम लोगों की गैप हो गई है, थोड़ी सी तबीयत ख़राब होने की वजह से अब थोड़ा सा बेटर फील कर रहे हैं, तो इसलिए हम, हम लोग क्लास को कंटिन्यू करेंगे। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। देखते हैं आज का अपना क्वेश्चंस। देखते हैं आज हम लोग पढ़ने वाले हैं English literature में Walt Whitman की बायोग्राफी एंड उससे मोस्ट आस्क क्वेश्चन को आपके एग्जाम में के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए, Walt Whitman at a glance. वो जो Walt Whitman है ये आपके अमेरिकन राइटर्स हैं। ओके, इनका जो बर्थ हुआ था कब हुआ था? 31 मई 1819 को, मतलब कि 1819 में 31 मई को इनका बर्थ मतलब कि जन्म हुआ था। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? Place of birth West Hills, Huntington Lodge, Long Island, New York, US में। ओके, इनका ये प्लेस ऑफ बर्थ है जो कि आप लोगों को अच्छे से याद रख लेना है। ओके, चलिए देख लेते हैं इनकी डेथ, डेथ कब हुई थी। डेथ हुई थी इनकी 26 मार्च 1892 में। कहाँ पे? कॉमडेन में, एट कॉमडेन में। ओके, यहाँ पे इनकी क्या हुई थी? डेथ हो गई थी फ्रेंड। देखिए फादर, इनके फादर कौन थे? Walter Whitman. कौन थे? इनके फादर का नाम था Walt Whitman, जो कि क्या थे? पेशे से एक कारपेंटर थे एंड इंग्लिश मैन थे। कौन थे? एन इंग्लिश मैन, एक कारपेंटर थे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद कर लेनी है। Mother's name, father's name, birth, death, ये डेट तो अच्छे से याद ही होनी चाहिए सबको। देखिए मदर का नाम क्या था? Louisa Van Velsor Whitman, Dutch lady belonging to Quaker से ये बिलोंग करती थी, डच लेडी थी ये। ओके, इनका नाम था लुइजा वैन वेल्सर विटमैन। तो ये सारे आप याद रख लेंगे। मदर का नेम भी अच्छे से इम्पॉर्टेंट है, father name and place birth, birth date and death date. Okay, इनके देखिए मेजर वर्क कौन-कौन से थे। मेजर वर्क इनका था लीव्स ऑफ ग्रास, जो इनका, अ, सबसे पहले आया था 1855 में। फिर दूसरा आया था पैसेज टू इंडिया, थर्ड था one self I sing, song of myself, I hear it was charge against me, crossing Brooklyn ferry, on the beach at night, O captain my captain, O captain my captain most important बन जाता है। ओके, अ, When lilies last in the dewdrop bloomed the animals the modern man I sang. ठीक है, तो ये सारे इनके मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्क थे। ओके, सारे ही इम्पॉर्टेंट बन जाते हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं। देखिए बुक्स ऑन विटमैन, देखिए जो विटमैन पर जो बुक्स लिखी गई, ठीक है, वो कौन कौन सी बुक थी? Richard M Bucks Walt Whitman 1833 में फर्स्ट इनकी बायोग्राफी थी। हारोल्ड ब्लूम ने लिखा Walt Whitman, ठीक है, ये दोनों इन, इन पर ही बेस्ड बुक्स हैं जो कि लिखी गई इन्हीं के नाम पर। और देखिए जो इनका एक था work O captain my captain, देखिए ये क्या है, ये एक एलजी है, Whitman elegy from Leaves of Grass, ठीक, किससे ली गई है? लीव्स ऑफ ग्रास से। ये विल्ट, विटमैन की क्या है, एलजी है, O captain my captain. It is an elegy on the death of Abraham Lincoln. इन्होंने कब ये एलजी लिखी थी? ये एलजी लिखी थी इन्होंने अब्राहम लिंकन की डेथ के बाद, ठीक है। ये कौन थे Abraham Lincoln? The president, president of America from 1860 to 1865। मतलब कि जो प्रेसिडेंट थे, राष्ट्रपति थे अमेरिका के, जो कि कब ये पद में धारण थे, 1860 से 1865 में। ओके, उन्हीं की डेथ के बाद इन्होंने लिखा था ओ कैप्टन माय कैप्टन एक एलजी उनकी याद में। Lincoln wants to make an end of slavery. He has to wages of civil war against the southern stages, states. मतलब ये एक सिविल वार के, मतलब एक सिविल वार हुआ था जिसमें साउथर्न स्टेट्स के अगेंस्ट इन्होंने लड़ा था, ठीक है। He succeeded but he ascent by John Wilkes Booth and actor in a theatre. ठीक है, ये इन्हों, इन्होंने सफलता पाई थी जॉन विल्क्स बूथ के द्वारा एक कौन से, मतलब कि एक थिएटर में एक्टर का रोल प्ले किए थे। The poet feels that it is a personal loss. The poet feels that a personal loss, और उन्होंने पोएट ने फील्स किया अपने पर्सनल लॉस को कि अब्राहम लिंकन की डेथ के बाद। The poem is the cry of his broken heart, और, और ये पोएम उनकी जब उनका दिल रोया तब उनकी याद में रो करके उन्होंने ये पोएम लिखी। The grief of is express through the use of symbol, ठीक है, और इस पोएम से उन्होंने अपने सिंबल्स के थ्रू कुछ, ए, सिंबल्स दिए हैं जैसे मेटाफर्स के। एक मिनट और थोड़ा सा हम लोग बड़ा कर लेते हैं इसको।
देखिए, the ship is the United States, जो शिप था यूनाइटेड स्टेट में है। The captain is Abraham Lincoln, जो कैप्टन थे अब्राहम लिंकन हैं। अभी the was is civil war, Lincoln leadership, जो सिविल वार हो रहा था उसमें लीडरशिप लिंकन, अब्राहम लिंकन ने की थी। The captain brings the ship back to home. देखिए थोड़ा दिख नहीं रहा, मैं बोल रही हूँ उसी से आप समझ लीजिए। The captain brings the ship back to home, जो कैप्टन थे वो जो शिप को थे वो मतलब वापस घर लेके आए। The people wait for the captain but captain is no more, लेकिन शिप तो आया लेकिन उसमें कैप्टन जो थे वो नहीं थे। The poet goes on the deck of the ship where the captain is lying dead, और इस बात से पोएट को बहुत ज़्यादा दुख हुआ और वो उनकी डेथ पर बहुत ज़्यादा परेशान हुए। ठीक है, it is the poem in three stanza of eight lines, each stanza has a regular rhyme pattern. मतलब उन्होंने एट लाइन स्टेंजा की पोएम्स है, मतलब एलजी है जो ओ कैप्टन माई कैप्टन, ओके, और इसमें जो स्टेंजा है वो रेगुलर राइमिंग पैटर्न पे लिखे गए हैं। ओके, देख लेते हैं। देखिए ये आपकी ओ कैप्टन माई कैप्टन की पोयम है जो एलजी है। ठीक है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, देखिए ये सारे स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। चलिए आई होप ले लिए होंगे। चलिए देखते हैं अब यहाँ से हम लोग इसके क्वेश्चंस जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बन जाते हैं हम लोग वो क्वेश्चंस, इसमें एलजी के क्वेश्चंस हैं, बाकी मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं जो कि हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का। The representative poet of America is, जो पोएट अमेरिका के रिप्रेजेंटेटिव पोएट कहे जाते हैं वो कौन है? Robert Frost, Dickinson, Walt Whitman या फिर नन ऑफ दिस। तो आपको पता है Walt Whitman है जो अमेरिका के रिप्रेजेंटेटिव पोएट के रूप में जाने जाते हैं। सो राइट ऑप्शन आपको बन जाता है सी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। देखिए थोड़ा सा इसमें कम सही आया है इसकी इमेज। चलिए, I am the poet the body and I am the poet of the soul, ये जो कमेंट्स है किसने कहे हैं? फर्स्ट ने, डिकेंसन ने, इमर्सन ने या फिर विटमैन ने? इन्होंने कहा है विटमैन ने। I am the poet of the body and I am the poet of the soul, ये आप अच्छे से याद रखेंगे। ओके, सो राइट ऑप्शन बन जाएगा डी। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। What was the age of Whitman when Leaves appeared first? Whitman की कितनी एज थी जब उन्होंने लिखा था when Leaves appeared first? 30, 35, 36, 39। तब उनकी एज थी 36। कितनी थी? 36। सो राइट ऑप्शन बन जाता है सी।
Leaves of Grass appeared on, जब लीव्स ऑफ ग्रास उन्होंने वर्क लिखा था तब कब लिखा था? The fourth July 1855, fifth July 1805, six July 1805, none of this. तो तब था फोर्थ जुलाई 1805 को लीव्स ऑफ ग्रास लिखा गया था। Okay, how many editions came out of Leaves of Grass? कितने एडिशंस थे लीव्स ऑफ ग्रास के? ओके, 8 थे, 9 थे, 10 थे या फिर 11 थे। तो फ्रेंड 9 एडिशन थे किसके? लीव्स ऑफ ग्रास के। तो आपको याद रखना है एडिशन कितने थे? 9। सो राइट ऑप्शन बी बनेगा। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। It's some dream that on the deck you have fallen cold and dead, these lines are from Whitman's. It's some dream, उनकी कुछ ड्रीम है, उनका कुछ सपना है। On the deck you are fallen cold and dead. तो ये जो लाइनें हैं ये विटमैन की लाइनें हैं, तो ये किस वर्क से ली गई हैं? When lilies last in the dooryard and bloom, D B crossing Brooklyn ferry, C passage to India, O captain my captain. तो फ्रेंड ये जो लाइनें ली गई हैं ओ कैप्टन माई कैप्टन से ली गई हैं, क्योंकि कैप्टन कौन थे? अब्राहम लिंकन, जिनके याद में उन्होंने लिखा है elegy O captain my captain, उन्हीं से ये लाइनें ली गई हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. But I with mournful tread walk and deck my captain has fallen cold and dead. ठीक है, तो इससे भी पता चल गया होगा कि किसकी लाइनें हैं, विटमैन की कौन सी वक्त की लाइनें हैं। O captain my captain, when Lila last in the dooryard bloom, D crossing Brooklyn ferry passage to India. So right option friends बन जाता है ए, ओ कैप्टन माई कैप्टन से ये लाइनें ली गई हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Walt Whitman got his directed novel published in the New World in 1842. What was the title of the novel? Walt, जो Walt Whitman थे उन्हों-, उनको एक मतलब कि नॉवेल डेडिकेट किया था कब? न्यू वर्ल्ड, जब 1842 में न्यू वर्ल्ड पब्लिश हुआ, मतलब कि न्यू वर्ल्ड नाम का एक नॉवेल था जो पब्लिश हुआ, उसको डेडिकेट किया था। What is the title the novel? उस नॉवेल का टाइटल क्या था? Animals, beginning my study, Franklin even the inebriate, a tale of the times, none of this. तो फ्रेंड उसका नाम था Franklin Evans the inebriate the tale of times. So right option C बनेगा, ये उनका टाइटल था। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Who had been editor of Brooklyn Eagle? Editor of Brooklyn Eagle मतलब कि ईगल के एडिटर कौन हैं, कौन थे? फ्रस्ट थे, एलियट थे, एजरा पाउंड थे, Walt Whitman थे। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बन जाता है डी, Walt Whitman ने लिखा था ब्रुकलिन ईगल। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को।
Walt Whitman edited an anti slavery paper in Brooklyn. The paper was, जो वॉल्ट व्हिटमैन ने लिखा था एंटी स्लेवरी पेपर ब्रुकलिन में, वो पेपर क्या था? द फ्री मैन पेपर था, बॉन्ड मैन था, स्लेव मैन था, डेली न्यूज़ था। तो वो पेपर का नाम था फ्री मैन। क्या था? पेपर का नाम था free man. So right option A बन जाता है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए, the first songs song of myself present in symbolic man of, जो ये first song song of myself ये भी एक वर्क था, ठीक है, किसका था? सिंबॉलिक मैन इसमें दिखाया गया है, कब? नाइनटीन सेंचुरी का, ट्वेंटी सेंचुरी का, ट्वेंटी वन सेंचुरी का, ट्वेंटी टू सेंचुरी का। इसमें दिखाया गया है नाइनटीन सेंचुरी का, कब? नाइनटीन सेंचुरी का। सो राइट ऑप्शन ए बन जाएगा। देख लेते हैं यहाँ पे नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। I am not blind to the work of wonderful gift of leaves of grass, I find find it the most extraordinary piece of wit and wisdom that America has yet contributed. Whose comment is this? ये जो कमेंट है ये किस किसके हैं? थोरो के हैं, इमर्सन के, डिकेंसन के, फ्रेस्ट के हैं। तो ये हैं इमर्सन के। किसके? इमर्सन ने कमेंट्स ये कहे हैं। सो राइट ऑप्शन बी बनेगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। Whitman is wonderfully good, Whitman is wonderfully good, who said? ये किसने कहा है? थोरी ने या फिर इमर्सन ने, डिकेंसन ने या फिर फ्रेस्ट ने? तो ये कहा है थोरी ने। किसने कहा है? थोरी ने। Whitman is wonderfully good. Okay, तो ये सारे कमेंट्स आपको अच्छे से याद रख लेना है। Which book was revised by Whitman many times? कौन सी ऐसी बुक में विटमैन ने काफ़ी बार रिवाइज्ड किया है? कौन उस कौन सी ऐसी बुक्स हैं? लीव्स ऑफ ग्रास है, पैसेज टू इंडिया है, नवंबर वर्क्स है या फिर none of this. So right option friends बन जाता है ए लीव्स ऑफ ग्रास, जो एक ऐसी बुक्स है जिसको उन्होंने रिवाइज्ड किया है। ओके, सो राइट ऑप्शन बन जाता है आपका ए। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। In 1883 the first biography entitled Walt Whitman appeared. Who wrote it? 1833 में the first biography entitled Walt Whitman appeared, who wrote it? मतलब बायोग्राफी लिखी वाल्ट Walt Whitman की किसने लिखी थी? रिचर्ड एम बक ने, इमर्सन ने या फिर ए, ओलिवर एल्टन ने या फिर नन ऑफ दिस। तो इसको लिखी थी किसने? रिचर्ड एम बक ने। किसने लिखी थी? रिचर्ड एम बक ने। Okay, the first edition of Leaves of Grass appeared in, पहला एडिशन कौन सा था जो लीव्स ऑफ ग्रास का कब आया था? अठारह सौ पैंसठ पचपन में, अठारह सौ छप्पन में, सत्तावन या फिर अट्ठावन। तो अठारह सौ पचपन में पहला एडिशन आया था। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, Leaves of Grass is a book on. Leaves of Grass ये बुक है एरिस्टोक्रेसी, स्लेवरी, डेमोक्रेसी या फिर नन ऑफ दिस। तो ये फ्रेंड कैसी बुक थी? एक डेमोक्रेसी बेस्ड बुक थी। क्या? Leaves of Grass. So right option friends बन जाता है सी। ये सारी बुक्स आपको अच्छे से याद रख लेने, इनके जितने भी वर्क हैं। ओके, चलिए the poem O Captain My Captain appeared in, जो ओ कैप्टन माई कैप्टन जो एलजी थी वो कब आई थी? 1865, 1866, 1867, 1868। तो ये आई थी 1865 में। कब आई थी? 1865 में आई थी ओ कैप्टन माई कैप्टन। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन को। देखिए आज हम लोग ट्वेंटी, ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में द कैप्टन, हाँ ये तो हो गया है, ये वाला कर लेते हैं। O Captain My Captain is Whitman elegy from, जो ओ कैप्टन माई कैप्टन जो एलजी थी विटमैन ने की थी, तो ये किस बुक से ली गई थी? Leaves of Grass, Animals, Passage to India या फिर एनिमल, वो नन ऑफ दिस। तो ये बुक्स ली गई थी लीव्स ऑफ ग्रास से। किससे ली गई थी? लीव्स ऑफ ग्रास से। सो राइट ऑप्शन फ्रेंड बन जाता है ए। तो ये थी फ्रेंड आपके टॉप 20 क्वेश्चन प्लस बायोग्राफी आपकी, ए, Walt Whitman की, जो कि हम लोगों ने कवर कर ली है। नेक्स्ट क्लास में जितने भी क्वेश्चन इसके शेष हैं वो हम लोग करेंगे। तो कैसी लगी क्लास, आप अपना फीडबैक जरूर दिया करें, कमेंट्स बॉक्स आप कोशिश किया करें कि भर दिया करें। ओके, और क्लास को लाइक तो ज़रूर ही कर दिया करें और सेशन को शेयर ज़रूर किया करें अपने फ्रेंडों के साथ। और अगर आप चैनल में न्यू जुड़ते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आ-, और बेल आइकन को ज़रूर दबा दिया करें, जिससे हमारे जो वीडियो की नोटिफिकेशन होती है, जितनी भी लेटेस्ट वीडियोस होते हैं वो ताकि तुरंत आप तक पहुंच सकें। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग क्लास को ओवर करेंगे। ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you so much.